सोड में जैब परकास पावर वेंचर लिमिटेड स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे यह स्टॉक इस समय देखें तो एक प्रिमियम टेलिग्राम को जॉइन करें डिस्क्रिप्शन के लिंक से काउंट अपेंगे आज इस्टॉक फोर करोर के वॉल्यूम के साथ ट्रेड किया 35,000 कौन्टिटी बाइंग के तरफ दिख रही है historical chart common है stock की recent की delivery better दिख रही है जो technical trend है वो भी देखेंगे तो एक reversal और better trend दिख रहा है पहले तो power sector को देखें power sector में आप क्या पाएंगे कि यह जो एक range है यह जो पूरा range है यह consolidate range है एक बरा breakdown हुआ तो इस range से breakout कर दिया है तो potentially जो target है 8400 और इसके उपर का target आपको देखने को मिल सकता है इसके साथ ही आगे क्या देखेंगे JP power को शिय में as expected एक यहाँ देखेंगे तो एक बरा range और इसके बीच में consolidate यह sector का trend है यहाँ देखें एक बरा range यह उपर का लगभग 24 का range किसका यह एक बरा range और इसके बीच में consolidate हो सकता है कि यहाँ से भी breakout हो लेकिन real trend 24 के उपर दिखेगा तो जो short turn momentum trend लेना चाहते हैं वो इस level के breakout के उपर जाएंगे जो value investment करना चाहते हैं वो इस zone में धीरे-धीरे accumulate करेंगे दूसरी बात यह 50-20 डेमा के उपर consolidate कर रहा है तो हो सकता है कि यहाँ से इस परकार से retracement और यह trend continue करें अब monthly time frame में देखेंगे monthly time frame पे इस stock में देखें तो क्या दिखेगा 24 के आसपास एक resistance है जो earlier यह क्या हुआ करता था support इस समय क्या बन रहा है resistance अब एक बार यह resistance breakout किया तो यह पूरा rounding pattern है फिर यह 90 और 100 के भी levels दिखेंगे इससे पहले हो सकता है कि एक बार 49 एक बार near around 70 और उसके बाद 9200 तक के levels भी दिखें और बात की जाए कि weakness कहा से होगा इसे stock में तो इस समय weekly time frame पर देखें और यह trend line देखेंगे trend line